जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। इस समय RRB NTPC को लेकर काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा हुआ है। स्टूडेंट्स जो हैं प्रोटेस्ट कर रहे हैं। रेलवे की कई सारी प्रॉपर्टीज़ को कल नुकसान पहुंचाया गया, कुछ एक बोगीज़ को भी जला दिया गया। ये मामला काफ़ी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है क्योंकि कुछ एक छात्रों को CBT 2 exam को देने से रोक दिया गया है और उसके पीछे के कई सारे कारण निकल के आ रहे हैं। जहाँ एक तरफ आरआरबी अपने आप को सही बता रहा है, वहीं दूसरी तरफ स्टूडेंट्स भी अपना सा कारण बता रहे हैं जो कि कई मायनों में सही सुनाई पड़ता है। उनका कहना है कि भाई ग्रेजुएशन से लेकर इंटर तक के जो बच्चे हैं उन सभी का एग्जाम आप एक ही ले रहे हैं और फिर आपने अपने ही तरीकों को कुछ घुमा फिरा के जो इंटर वाले बच्चे थे उन सबको बोल दिया कि भैया आप लोग क्वालिफाई नहीं हो, आप CBT 2 का एग्जाम नहीं दे सकते। तो इस तरीके से मामला जो है काफ़ी ज़्यादा उलझता जा रहा है। इसके ऊपर एक काफ़ी डिटेल्ड वाला वीडियो हम लोग बनाने वाले हैं। लेकिन इन सभी चीज़ों में Khan Sir जो कि इन चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा बोलते रहते हैं, स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी स्टैंड लेते रहते हैं, उन्होंने एक वीडियो बनाया था जिस वीडियो में उन्होंने इस पूरी बारे में जानकारी दी थी कि क्या कुछ हुआ है और उसी वीडियो में उन्होंने बताया था कि इस चीज़ को सुधारने के लिए क्या कुछ करना होगा, जिसमें कि उन्होंने बात करी थी कि भाई हमें ट्विटर के ऊपर ट्रेंड चलाना होगा, मिनिस्टर को टैग करना होगा और साथ ही साथ उन्होंने साथ में कहा था कि भाई हमें रेलवे को लेकर कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, रेलवे को रोकना पड़ेगा। ये बात उन्होंने खुद अपने वीडियोज़ में कही थी। अब इसी के ऊपर काफ़ी विवाद हो गया है क्योंकि ये मामला काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है और अब ऐसे ही काफ़ी सारे कोचिंग संस्थानों के ऊपर केस भी दर्ज किया गया है। तो कहाँ पे क्या मामला हुआ है और Khan Sir इस पूरे मामले में कैसे फंस गए हैं, इस बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। एनटीपीसी रिजल्ट को लेकर चल रहे छात्रों के विरोध प्रदर्शन के मामले में कोचिंग संचालक Khan Sir पर पटना के पत्रकार नगर थाने में केस दर्ज किया गया है। पटना के जिलाधिकारी डीएम चंद्रशेखर सिंह और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक एसएसपी मानवजीत सिंह ढिल्लों के सामने छात्रों के बयान पर जीआरपी और आरपीएफ में भी एफआईआर दर्ज करी गई है। मंगलवार को राजेंद्र नगर टर्मिनल पर हंगामा करने के आरोप में हिरासत में लेकर छात्र किशन कुमार, विक्रम कुमार और रोहित कुमार के बयान पर यह केस दर्ज किया गया है। Khan Sir के अलावा SK Jha sir, Naveen sir, Amarnath sir, Gagan Pratap sir, Gopal Verma और बाजार समिति के विभिन्न कोचिंग संचालकों के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज किया गया है। इन सभी के विरुद्ध आईपीसी की धारा 147, 148, 149, 151, 52, 186, 187, 188, 330, 332, 353, 504, 506 और 120 बी के तहत केस दर्ज किया गया है। बता दें कि प्रदेश के अलग अलग शहरों के जिलों में पिछले 3 दिन से RRB NTPC result को लेकर बवाल छिड़ा हुआ है। छात्र रिजल्ट में धांधली का आरोप लगाते हुए सड़कों पर हैं और लगातार विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। आक्रोशित अभ्यर्थियों ने सबसे ज्यादा नुकसान रेल सेवा को पहुंचाया है। इसकी वजह से कई ट्रेनें रद्द कर दी गई हैं, जबकि कई का परिचालन रूट को बदल दिया गया है। रेल यात्रियों के लिए भी इससे भारी फजीहत की कंडीशन बन चुकी है। ऐसे में पटना जिला प्रशासन ने कोचिंग संचालक Khan Sir समेत ऐसे कोचिंग संचालकों के ऊपर नकेल की तैयारी शुरू कर दी है जो कहीं ना कहीं छात्रों को उकसाने का काम कर रहे थे। पटना स्थित पत्रकार नगर थाने में थानाध्यक्ष मनोरंजन भारती ने अपने खुद के बयान पर पत्रकार नगर थाने में केस दर्ज किया है। बिहार पुलिस सेवा के पुलिस इंस्पेक्टर मनोरंजन भारती ने एफआईआर में इस बात की चर्चा करी है कि पटना के राजेंद्र नगर टर्मिनल पर उसके सामने की सड़क पर जमा होकर उपद्रव करने के बाद कुछ छात्रों को हिरासत में लेते हुए पूछताछ की गई तो कई खुलासे हुए।
थानेदार के बयान के मुताबिक किशन कुमार, जिसकी उम्र 21 साल है, रोहित कुमार 23 साल, राजेंद्र कुमार, विक्रम कुमार ने पूछताछ में क्रम में बताया कि हम लोगों को यहां पर आने के लिए Khan sir, SK Jha sir, Naveen sir, Amarnath, Gagan Pratap sir, Gopal Verma sir और बाजार समिति के विभिन्न कोचिंग संस्थानों के संचालकों द्वारा मार्गदर्शन किया गया है। अगर पुलिस नहीं आती तो हम लोग तोड़फोड़ कर दंगा करने की फिराक में यहाँ पर आए थे। पटना के Khan Sir के बारे में इन छात्रों ने पुलिस को बताया कि Khan Sir का एक वीडियो जो सोशल मीडिया में भी है, उसमें Khan Sir बोले थे, अगर एनटीपीसी की परीक्षा कैंसिल कर दोबारा नहीं होगी तो स्टूडेंट्स को हम लोग हर जगह उतारेंगे। पूछताछ में क्रम में पकड़े गए छात्रों ने बताया कि हम लोगों के अलावा इस घटना में शिवशक्ति नगर बहादुरपुर का नरेश, नागेश, विकास, खेसरी, मृत्युंजय, बालेश्वर, विशाल, पंकज, सूरज, विकास, छोटू, मुकेश और पटेल छात्रावास के मेरे अन्य दोस्त और 300 से 400 छात्र शामिल थे। थानेदार के मुताबिक छात्रों के बयान और सोशल मीडिया में वायरल हो रहे वीडियो से ऐसा प्रतीत होता है कि उपरोक्त व्यक्तियों और कोचिंग संचालकों के द्वारा उनके मनमाफिक रिजल्ट नहीं आने पर षड्यंत्र के तहत योजनाबद्ध तरीके से छात्रों को उकसाकर और भगाकर विधि व्यवस्था की समस्या उत्पन्न करने के लिए पटना में राजेंद्र नगर टर्मिनल और उसके बाहर सड़कों पर भेजा गया था। पुलिस ने उनसे कई बार शांतिपूर्ण प्रदर्शन करने के लिए आग्रह किया और समझाया बुझाया भी, लेकिन वो लोग पुलिसकर्मियों से भी उलझ गए और बदतमीजी करने लगे। पुलिस ने पकड़े गए चारों व्यक्तियों समेत पटना के Khan Sir और विभिन्न कोचिंग संचालकों और अज्ञात 300-400 लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया है। इन सभी के ऊपर षड्यंत्र के तहत नाजायज माजमा बनाकर सड़क मार्ग को बाधित करने, अधिकारियों और पुलिसकर्मियों को अपमानित करने और यातायात और लोक मार्ग को बाधित करने आदि के आरोप में भादवी की विभिन्न धाराओं के अंतर्गत केस दर्ज किया गया है। अब इसी पूरे मामले को लेकर और भी चीज़ें सामने आ रही है कि इसको लेकर एक उच्च स्तरीय कमेटी का गठन किया गया है, जिसमें कि 16 फरवरी तक शिकायतें दर्ज करी जा सकती हैं। मंत्रालय 26 जनवरी को एक नोटिस जारी करके इसकी जानकारी दी। नोटिस में कहा गया कि ये समिति आरआरबी द्वारा आयोजित एनटीपीसी सीबीटी 1 के नतीजों पर उम्मीदवारों की शिकायतों की समीक्षा करेगा। साथ ही ग्रुप डी पदों पर भर्ती के लिए सीबीटी 2 जोड़े जाने को लेकर भी शिकायतों की जांच की जाएगी। बता दें कि उम्मीदवार 16 फरवरी 2022 तक एनटीपीसी एवं ग्रुप डी को लेकर अपनी समस्या रेल मंत्रालय के पास भेज सकते हैं। इसमें उनके लिए बोर्ड द्वारा एक आधिकारिक ईमेल आईडी भी जारी करी गई, जो कि है rrbcommittee@railnet.gov.in पर मेल भेजना होगा। इसकी लास्ट डेट के बाद भेजी गई शिकायतों पर विचार नहीं किया जाएगा। उम्मीदवारों की शिकायत और सुझावों की समीक्षा के बाद 4 मार्च 2022 तक आरआरबी को अपनी रिपोर्ट सौंपेगी। फिलहाल विरोध प्रदर्शन को देखते हुए बोर्ड ने एनटीपीसी सीबीटी 2 और आरआरबी लेवल 1 की सीबीटी 1 परीक्षाओं को स्थगित करने का फैसला किया है। बोर्ड ने 26 जनवरी 2022 को नोटिस जारी कर इसकी जानकारी दी और लोगों को बताया, क्योंकि मामला काफ़ी ज़्यादा बढ़ता जा रहा था। अब ऐसे में Khan Sir के ऊपर भी बात आ गई है कि भाई क्या उन्होंने छात्रों को भड़काया या उन्होंने छात्रों को कहा कि वहाँ पर जाके करो। तो देखिए, सोशल मीडिया पर उनका एक वीडियो तो ऐसा मौजूद है जिसमें कि वो ऐसी बात कहते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर हम स्टूडेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो उसमें Khan Sir ने कोई ऐसी गलत बात नहीं कही थी जिससे कि इस प्रकार प्रदर्शन हो। बाद में जो उनके कल एबीपी न्यूज़ और दूसरे न्यूज़ चैनल्स पर जो इंटरव्यू आए हैं उसमें भी वो यही कहना है कि हमने तो छात्रों को रोकने की भी कोशिश करी थी, लेकिन यूट्यूब ने एक हफ्ते के लिए हमारा चैनल बैन कर दिया था, जिस कारण से कि हम लोग कुछ कर नहीं पा रहे थे। ऑब्वियसली बात है, जब इंसान के हाथ बन जाते हैं तो वो ज़्यादा कुछ कर नहीं पाता है। लेकिन ये मामला काफ़ी ज़्यादा आउट ऑफ प्रपोर्शन तब हो गया जब छात्रों ने कुछ ट्रेन की बोगियों में आग भी लगा दी।
इसके के बाद पुलिस को भी एक्शन में आना पड़ा, क्योंकि पुलिस भी प्रोटेस्ट से मना नहीं कर रही थी। पुलिस बस यही कह रही थी कि आप शांति से प्रोटेस्ट कीजिए और लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति को बिल्कुल मत बिगाड़िए। लेकिन वो बिगड़ी और फिर बात बढ़ती चली गई। बात करें मुद्दे की तो मुद्दे काफ़ी सारे हैं। मेन मुद्दा बस यही है कि जो 10+2 इंटर वाले बच्चे हैं उनका ये कहना है, जिनकी संख्या करीब 3.75 लाख बताई जा रही है, उनका ये कहना है कि भाई आखिर उनको CBT 2 exam देने से क्यों रोका जा रहा है। कई सारी चीज़ें हैं, कई सारे गुंताड़े हैं जो कि इसमें उलझे हुए हैं। मैं इस बारे में कुछ लोगों के साथ मिलकर एक वीडियो बनाने वाला हूं जिसमें कि हम लोग इस बारे में पूरी चर्चा करेंगे कि आखिर ये पूरा मामला हुआ क्या है और समझने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पर क्या सरकार गलत है या स्टूडेंट गलत है। क्योंकि देखिए ये पहली बार नहीं है जब नोटिफिकेशन आने के 3-4 साल बाद भी एग्जाम लिया जा रहा है और फिर रिजल्ट का भी इंतज़ार किया जा रहा है। मतलब जैसे कि मसलन इसी एग्जाम्पल में आप देख लो, 2019 में अगर कोई नोटिफिकेशन आता है और वो बच्चा 12th पास कर चुका है और 2021 में आप एग्जाम ले रहे हैं तो यार तब तक तो वो वैसे भी ग्रेजुएट हो चुका होगा। तो ये चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं इंसान को झकझोर देती हैं। बहरहाल अब ये सब चीज़ें सरकार के अंडर में हैं, तो देखते हैं इसको लेकर क्या चीज़ें निकल कर सामने आती हैं। बाकी हम लोग जिस पे वीडियो बनाएंगे वो भी ज़रूर देखिएगा। मेरे इस वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।